हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Asifa and welcome back to Asifa Kouser's cooking. आज मैं jowar ki roti फूली फूली एकदम सॉफ्ट किस तरह से बनाते हैं वो आपको बताने वाली हूँ। अगर आप एक बार इस तरह से बनाएंगे तो हमेशा आपकी रोटी परफेक्ट ही बनेगी और फूली फूली ही बनेगी और बहुत आसान तरीके से मैं बताने वाली हूँ। आप है ना वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, थोड़ा भी बिना स्किप करिए। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमने क्या-क्या इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर पानी गर्म करने के लिए हमने रख दिया है। पानी थोड़ा उबल रहा है। यहाँ पर हम ले रहे हैं दो ग्लास आटा। आटा लेने के बाद अब हम इसमें यहाँ पर एक कुआं बना लेंगे, क्योंकि हमें इसमें ही आटा जो हमने पानी रखा है उसमें डालेंगे और इसी से हमें आटा लगाना होता है। तो इस तरह से हम यहाँ पर एक बीच में गड्ढा बना रहे हैं। तो पानी में उबाल आ गया था, तो अब हम ये पानी इसमें डालेंगे। पानी हमें बहुत नहीं डालना है, बस थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालना है। पानी डालने के बाद एक हम उल्थानी लेंगे और जो साइड में आटा है उसे आहिस्ता आहिस्ता इसमें मिलाते जाएंगे। तो देख सकते हैं आप किस तरह से हम मिला रहे हैं। बहुत ध्यान से ये करना है क्योंकि पानी बहुत गर्म होता है, तो बहुत एहतियात से हमें ये सब करना होता है। तो अब हमने आटे को और पानी को मिला लिया है। अब आहिस्ता आहिस्ता हम इसे गूंदते जाएंगे। अगर यहाँ पर अगर पानी थोड़ा सा कम लग रहा है तो आप थोड़ा सा और पानी इसमें मिक्स कर सकते हैं। अब हम इसे गूंद रहे हैं। आटा जैसे मैंने कहा गर्म होता है, तो इसलिए हम आहिस्ता आहिस्ता इसे गूंद रहे हैं। तो इतने ही पानी में जितना हमने पानी डाला था उसी में हमने ये आटा गूंद लिया है। आटे को हम जितना अच्छा मलेंगे उतनी ही हमारी रोटी सॉफ्ट बनेगी और फूली फूली बनेगी। तो आटे को हमने अच्छे से गूंद लिया है। अब हम इसके पेड़े निकाल कर रख रहे हैं। तो आप देख सकते हैं पेड़े का साइज़ हमने कितना लिया है। अभी हाथ में ही हम थोड़ा सा इसे फैला रहे हैं। उसके बाद हम इसे सूखा आटा लगाकर बस थोड़ा सा ही हम इसे टैप करते जाएंगे। थोड़ा सा टैप करने के बाद अब हम इसे जैसे हम चपाती या फुल्का रोटी बनाते हैं उस तरह से हम बेलते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये बेल रहे हैं। बहुत आसान तरीका है। जिनको jowar ki roti टैप करके बनाना नहीं आता है उनके लिए तो ये एक बहुत ही आसान तरीका है। बहुत आसानी से jowar ki roti फूली फूली और नरम jowar ki roti बना सकते हैं। कई लोगों को ऐसा होता है jowar ki roti बनाना नहीं आता है तो वो बनाते ही नहीं हैं या तो बाज़ार से लेकर आते हैं। तो आज हमने आपके साथ ये शेयर कर रहे हैं कि आप घर में रोटी को किस तरह से बेल कर jowar ki roti भी आप बना सकते हैं। तो इस तरह से jowar ki roti अभी हमने बना ली है। अब यहाँ पर हमने तवा गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अब आहिस्ता से इसे तवे पर डाल देंगे। जब तवे पर डालेंगे उसके बाद हम इसे पानी लगाएंगे। आप देख सकते हैं कहीं भी साइड में भी इसके कॉर्नर्स में कहीं भी क्रैक्स नहीं आए हैं। मैंने कहा था जितना हम आटा मलेंगे उतना ही रोटी अच्छे से बनेगी। तो अब हम यहाँ पर इसे पानी लगा लिए हैं। पानी को पूरे अच्छी तरह से हम सुखा लेंगे ऊपर का और उसके किनारे हम साइड से निकाल लेंगे। उसके बाद इसे हमें पलटना है। तो अब हम रोटी को पलट देंगे। जब ये एक तरफ से हो जाएगी तो फिर हम इसे पलटेंगे तो आप देख सकते हैं ये अपने आप ही फूलने लगी है। अगर आप हमारे बताए हुए टिप्स को फॉलो करेंगे तो आपकी रोटी हमेशा फूलेगी और सॉफ्ट बनेगी। अब हम इसे एक तरफ से थोड़ा सा कपड़े से इसे दबा लेंगे तो ये चारों तरफ से बहुत ही अच्छे तरह से फूलेगी। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरा चैनल Asifa Kouser's Cooking को सब्सक्राइब करिए, साथ में दिए गए बेल को प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अगर वीडियो आपको थोड़ी भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना ना भूलिए। उसी तरह से हमने दूसरी रोटी भी बना ली है तो आप देख सकते हैं दूसरी रोटी भी किस तरह से फूली फूली बन रही है। हमें ये ध्यान रखना है कि आंच हाई फ्लेम पर होनी चाहिए और तवा अच्छा सा गर्म होना चाहिए, तभी रोटी अच्छे से फूलेगी और अच्छे से बनेगी। इसको मीडियम लो पर नहीं पकाना है, हाई फ्लेम पर ही पकाना है। उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारे ये टिप्स पसंद आए होंगे और हमारी ये रोटी बनाने का तरीका भी पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। एक नई रेसिपी के साथ फिर से हाजिर होती हूँ, तब तक के लिए thank you for watching.